तो नीरय सर फस्ट एक फार कॉंगरिस्टवेशन्स आपका जो गेइब बढ़ंगों काफी पसंद आया बाहर निकलने के बाद भी लोग आपको काफी पसंद करें आपको सब्सक्राइब करें सफर कम था लेकिन उस सफर को आप किस परगा डिस्टाइब परेने सफर कम नहीं था सफर तो बहुत ज़ादा कम था मतलब चलने से पहले रुख गया मैं जितने भी इन था अच्छा एक्सपीरियंस था अच्छा एक्सपीरियंस इसलिए था क्योंकि मैं वहां पे दिपक कि में ट्रीयल लाइफ में तो हैल्फूल हुई हुई मैं लगीन ह陷 इस तीति में मुझे बढ़ने है कि मुझे उसकी रह प्रणे पड़ेग उसको वश्रूम की तक ले जाने उसके उसक कपडे चेपरेंग prossलों को नहिकर में वह चीज owTON जाने में क्वेरा दोंकि पहले जो कि मैं तरह प्रपित करसुए फिर अप्रोंट के लिए नियुक्राम नियुक्राइञ करने हैं उयुक्सम्ठीने अप हैं एसा इंचिंश मैं किसी किन ल हूँ जानते थे हैं जो बॉक्सिंग को फोलो करते हैं वो लोग जानते थे कहीं ना कहीं मेरे दिमाग में यह बात हमेशा रहती थी या रहती है अभी भी कि जिस तरह से युएस में लोग युएस के लोग बॉक्सर्स को फोलो करते हैं बॉक्सिंग की फाइड देखने के लिए टि तो इसलिए मेरा डिसीजन था कि मैं बड़े शो में जाओं। आपको लगता है कि आपकी टुवर्ड्स बायस्ट रहे हैं? नहीं मैं यह नहीं कह सकते कि आप बाइस्ट बूइस्टाड़ कोई बात ही नहीं हैं मुझे यह नहीं पता कि मैं किस कारण बाहर आया जरू कि दो कोई बात ना लोगों में लगी नाहीं शो के बारर में लगी शो बहुत अच्छा था और जो बाहर की टीम थी मुझे लगा इतनी टीम वहाँ पे काम करें बाकि समझी अच्छी थी बट मैं बाहर क्यूं आगए य और हो जाना चाहिए ताकि शो में और ज्यादा मजा आता काटे की टकर पे शो चलता इवन आपका प्रोफेशनल बॉक्सिंग है लेकिन आप उदर जाके दम शांत नेचर था आपका लोगों का ये भी कहना है कि थोड़ा बाइस शायद होते थोड़ा मतलब बहुते नहीं नह जहां तक बात है लड़ाइज गड़े की तो मैं बिना मतलब किसी से कैसे जगड़ा कर सकता हूँ और हम बोक्सर है हम किसी से जगड़ा करें तो हम तो चलते भीड़ते वैपन हैं मैं किसी को मुक्का मारूँगा तो अगला पता नहीं क्या हालत होगी लेकिन उस स्थिती में हम बहुत देर के बाद जाते हैं वहां तक पहुँचने में हमारे दिमाग को बहुत जबागा गरम किया जाता है और ऐसी कोई स्थिती उस घर में बढ़ी नहीं कि मुझे गुसा आ तो तब मुझे वह जोर से चिलाने की भी तब मेरे पर आई वह उसके अलावत ऐसी कोई स्थिती नहीं कि मुझे कुछ बोलना पड़े और दो दिन में क्या ही दिखा पाऊंगा दो दिन में मुझे क्या ही गुसा आएगा दो दिन तो मुझे लोगों के दिल जीतने में लग दो किसी ने मुझे देखा ही नहीं दो दिन में आदमी क्या क्या करेगा इस आप यह नहीं कह सकते कि बिग बोस किसी चीज़ को परमोट कर रहा है यह बात हम नहीं कह सकते वह अर्मान की प्रसनल लाइफ है उस लाइफ की वज़ह से वह बिग बोस के अंदर आया है लेकिन लेकिन वहीं बता रहा हूँ वहां पे लेकिन दिपक भाई भी आप पर रणवीर भाई आप नहीं बड़ी बड़ी शक्षियत जिन दिपक भाई को एकतिस साल गया हैं इस का मीडिया के काम में मुझे 19 साल हो गए हैं बोक्सिंग करते हैं रणबीर भाई को बाइस प्लाने 24 साल हो गए हैं यह काम करते हुए और ऐसा नहीं है कि जो वड़ा पाउ वाली है आर्मान है जो यूटूब वाले लोग हैं उन कि अगर हम मुझे नहीं लगता कि हमें इस प्लेट फांपर जाकर हमें कंपेर करना चाहिए मेरे को किसी वड़ा पाउ वाले से या मुझे दो बीवी वाले के साथ मेरे दो एक भी बीवी नहीं है बाई मैं कैसे किसी को अपने साथ कंपेर करूंगा बढ़ा सिर्फ यह कि समाज में कहीं ना कहीं है मैसीज गलत जाएगा कि सब को दो शादी करने चाहिए और इसी बात को अगर लड़की सोच लें कि मेरे भी दो पतियों ने चाहिए तो इस समाज के एकसेप्ट करेगा आप जितने लड़के खड़े हो यहां पर कोई भी एकसेप्ट नहीं करेगा आप अग sp unintended तो क्यूस verde करें तो क्यूं हम ऐसा दिखाए तो उनकी प्रसनल लाइफ है वह चल रही है उसsya को ना तो बिग बोस बहुँ कर रहे हैं कि दो शादी करो, दो शादी करो, मैं वहाँ पे गया था मेरी boxing को दिखाने के लिए, मैं वहाँ गया था मेरे daily routine को दिखाने के लिए, तो लोग मुझे भी follow कर सकते हैं, मेरे को देखके लोग fit भी तो सीखने वाले वहां पर बहुत सारे लोग हैं, अगर बात करें वड़े पाउ गरल की, तो उससे भी लोग सीख सकते हैं, कि महनत करके कहीं भी पहुंचा जा सकता है, जरूरी नहीं है कि उसने सिर्फ वह फाइट करके वहां तक पहुंचे लड़ाई, तो सड़क पर कोई भ प्रगल को, किसी की महनत को ऐसे ही नहीं बोल देना चाहिए, कि वह ऐसे ही पहुंच गया, बड़ मैं ऐसा ही हूँ, और शाहिद इसलिए बाहर बेटा हूँ, अपने बड़े भाई दिपक भाई, उनसे बड़ा लंबी रेस का घोड़ा कोई भी भी नहीं है, बट बशरते वो विलचेयर से उठ जाएं और उनकी एक्टिवीटी थोड़ी से बढ़ जाएं, बट कही ना कहीं ओडियन्स सना मकबूल को टॉप फ्री में देख रही है, सना मकबूल का जो है वो एक खिलाडी है, एक एक्ट्रेस है, मुझे नहीं लगता कि वो जा दिन चाप आईगी, और मुझे लगता है तो फाइफ तक तो आ सकती है, और जू रनवीर को ये नो बिग बॉस कहा जा रहा है, कि वो घर के अंदर ये नो बिग बउस नहीं मुझे मुझे लगता है मुझे लगता है रनवीर भाई का दिमाग बहुत जालदा जल्दी ठक जाएगा, वो ठक कि एक महिना बहुत कम दिन नहीं होते हम तो यहां पर इतने सारे लोगों से मिल रहे हैं दिन में पता नहीं कितने लोगों से मिल रहे हैं वहां पर तो वहीं पांच-दस लोग हैं अर्मान की वह में शिवानी की बात करूं अर्मान शिवानी का एक ब्लॉग भी आउट हुआ ह जहां पर ये दोनों पहले मिल चुके हैं बहुत सारे लोग मुझे लगा कि वहां से वहां पर ऐसे जो एक दूसरे को पहले से जानते थे पर वो जो लोगा आपस में दूसरे को पहले से जानते थे उनका नुकसान मुझे कहीं नहीं हुए नहीं वहां पर माहूल ऐसा बन गया वहाँ पे सब एक दूसरे के साथ ही खेल रहे हैं पर अगर मैं वहाँ पे मेरी बात करूं तो मैं भी उनके साथ खेली रहा था लेकिन मेरा वहाँ पे प्यार बन गया और शिवानी की बात करें तो शिवानी अगर उनको पहले से जानती थी तो उन दोनों की आपस मैं ऐसी मुझे इस बारे में मतलब कुछ नहीं कह सकता कि अगर पहले की दोस्ति और वाद में उन लोग की खराब हो रहे हैं इसके बारे में जज्जमेट का मुझे समय नहीं मिला जिस तरह से वांदी को लेकर पहा जा रहा है पूसका मासा ठीक लगते हैं अब कहीं लोग को अच्छी नहीं लग रही है मैं शिवाने के साथ बहुं जज्यादा फन करता था बहुं ज़्यादा वो पता नहीं स्कृन पर कितना नहीं दिखाया इसको पसंद बोल रहे हैं वह ची नई चाहती है नहीं को समझना चाहती है क्या कहना है आपको इस बाद पर वहां पर ना लोगों ने एक दो दिन में सब को जज़ कर लिया है वो उनको धूंडी नहीं पाए कौन सही है कौन गलत है तो मतलब वो थोड़ी थोड़ी सी जज्जमेंट पे वो लोग इतना रियक्ट करें कि यह सही है और यह गलत है लोगों को समझने में टाइम लगता है आप एक दिन में किसी को नहीं समझ पाओगे या कुछ चन घंटो में नहीं समझ पाओगे तो मैं अपने आपको खुशनसीब मानता हूं कि मुझे लोग समझ पाए और मेरे साथ अपने एमोशन चोड़ पाए घर के अंदर वाले भी और घर के बाहर वाले भी गाने को लेकर जिस तरह आपको उभाश कहों से थे ने वाले पास देखता, जो खाना को मिलता है नहीं कोछ बये हैं छाई है नहीं नहींैं किसी से पूछा कि खाना कहां पर होगा इनों ने डड़ा ड़ा ड़री बेल दी जो दो के जिंटीन सब्सक्रण हो गया तो वहां पर की सिने सबसे ज्यादा कम घा हो तो तो मैं था क्योंकि मैं मिर्च मसाले खाता नहीं हूँ, तो इसकी वज़ा से मैंने और कम खाया है, क्योंकि यह बहुत चटपटा स्वादिश्ट चीज़े बनाते थे, मैंने और कम खाया है, तो इसकी वज़ा से वो mismanagement होने की वज़ा से आवाज उठी, और जब आवाज जब तक इनका पेट नहीं बरेगा, तो यह लोगों को अपना content कैसे देंगे, यह दूसरे के साथ लड़ेंगे कैसे जब तक energy नहीं होगी, तो जो मेरी आवाज थी, वो सब के लिए थी, और उसी आवाज में कहीं ना कहीं यह बात थी, कि जब लोगों के लिए धुमरपान की चीज़ें आ सकती हैं, तो क्या जो खाना कम बडर उसकी जगा ब्रैडी भेज दो, पीनेट बडरी भेज दो, और वो सिर्फ मेरी अकेले की नहीं थी, वो बहुत सारे लोगों ने बात मुझे भेजी थी, और फिर उन सब की बात मैंने रखी थी, कि यह बात कहीं ना कहीं अखिए ना कहीं करें, तो जब इडिया की बॉक्सिंग बेंट के साथ जुड़ जाएगी, जैसे मैं मेरी कोशिस चली रही है, एंटरेंवेंट के साथ जुड़ेगी, तो बहुत सारे लोग इंटरेस्ट लेंगे, आप सब लोगों को मेरे बारे में शाहिद पहले नहीं प बस्काइ राजिगा